किसान संगटनों से जुड़े कारे करताओं ने फतेहाबाद में प्रदर्शन कर सरकार का पुतला जलाया सयुक किसान मोर्चा की ओर से केंद्र और राजिस सरकारों के पुतले जलाने का आवाहन किया गया था और इस कड़ी में फतेहाबाद में भी दोपहर को लगु सची वाले के नजदी की कटे हुए किसान संगटनों ने सरकार की खिलाब जमकर नारेबाजी की और प्रदर्शन की और फिर आदम कद के एक पुतले को जलाया किसानों ने कहा कि दशेहरे पर पर भुराई के प्रती को जलाया जाता है और उनोंने सरकार का पुतला जला कर अपना रोष जताया है उनोंने कहा कि किसान लगातार जिन मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं सरकार उन मांगों को अंसुना कर रही है संयुक्त किसान मोर्चा के अवाहन पर उन्होंने प्रदर्शन किया है और आने वाली 18 अक्टूबर को 6 घंटे तक रेल रोकर एक बार फिर प्रदर्शन किया जाएगा उन्होंने कहा किसके साथी 26 अक्टूबर को लगनव में एक विशाल किसान महा पंचायत होगी जिसमें बड़ी संख्या में किसान भाग लेंगे उन्होंने बताया कि उत्तर परदेश में शहीद हुए किसानों की अस्तियों की दो कलश यात्राएं हर्याना में निकाली जा रही है एक यात्रा पंचकुला से शुरू हुई जो 24 को सिंदू बॉर्डर पर पहुँचेगी और दूसरी डबवाली से जो कल फतेहबाद में पहुँचेगी और पूरे जिले में जाएगी और ये यात्रा 24 को टिक्री बॉर्डर पहुँचेगी देश पार देविचे उतले फूपना हमाना है वोसे लेता है तर अचे चला फदेवाती सुंगत किसान मोर्चा वलों आज एथे एस वुराही देज़े प्रती की तहन किता जा रहे है दोस्तों सिंदू किसान मोर्चा वलों अगे जिरियां अलान ने पाल है ओ एक ठारा तर और उस्तों इलावा साथे जो शहीद होए ने किसान की रहे है ओना दिया अस्थियां ओना तक ट्रश लेगे है दो यात्रा माहर याणा देविचे शुरू किता जाए जाए जो चोवी तरीक ने पहुंचेगी एक जड़ी है को टाइचे डबार जो शुरू हुई है जो चो जो चीडिया है जो शुरू है किसान मजदूर एकता जिन्दाबाद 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 लखीम पूर खीलिदे शहीद अमर है प्रतम तहलका के लिए फतेह बाद से सुनिल कुमार की रिपोर्ट